मोटापा के लिए दस उपाए, मेदोहरवटी, वेट गो, त्रिफला गोगुल, त्रिफला का पानी, सुबह उठकर के गरम पाने में हल्दी, अदरक, नेम्बू, हल्दी, फ्रेश हल्दी, कच्ची हल्दी, हल्दी, अदरक, नेम्बू का रस मिला करके गरम पाने में थोड़ अर्क के साथ मेदोहर या वेट गो किसी को मेदोहर किसी को वेट गो अनुकुल पढ़ती है उसको ले लो या त्रिफला गुगल ले लो एक दाम मोटापा कम हो जाता है घी नमक मीठा बंद कर देते हैं मोटापा वनों का घी नमक मीठा अनाज थोड़ी दिन के लिए बंद कर दो बात में जब ठीक हो जाओगे बात में खाना दो चमच गी बोलाई वा मैंने जिन को मोटापा है घी नमक मीठा अनाज बंद कर देते हैं आश्वगंधा के पत्ते खिलाते हैं सुबह दोपर शम यहां से भी पोदे मिल जाते हैं अपने घर में भी लगा सकते हैं आश्वगंधा के बीज गमले में लगा लो तीन तीन जिनके किसी किसी के तो परिवार में ही मोटापा जेनेटिक लिए है किसी को थारेड के कारण से किसी को बोड़ी का मेटवाले जब गडबड़ होने के कारण से किसी को श्टिराड के कारण से किसी को दवाओं के कारण से ज़्यादा बैठक के कारण से किसी भी कारण से आपको मोटा पाए तीन तीन पत्ते अश्वगंधा के खालो उसके उपर तो पुरा रिसर्च कर चुके हैं हम लोग जुद आध भूत है अश्वगंधा के उपर अश्वगंधा यहीं सी मिलेगा अपनी जाते समय यहां साथ में नर्सरी है ना नर्सरी और रिसर्च सेंटर देख करके भी चले जाना है यहां नर्सरी में पोधे ही तैयार करके देते हैं और यहां से आपके लिए हम व्यवस्था करवा देंगे हाँ कोई नहीं जाना है तो नर्सरी बगल में ही है यही तो साइड में है पतंजरी रिसर्च यहाँ पर पेड़ पोधे हैं और उसमें से 222 आपको नर्शिरी में ले जाने के लिए भी मिल जाते हैं अशोगंधा अद्बोत है वेट कम करने के लिए वेट कम करने के लिए गरम पानी ही पीना है ठंडा पानी पीना ही नहीं है वेट कम करने के लिए अभ्यास करने है वेट कम करने के लिए आपको मेद औहर वेट गो बस्ती करनी है जिसमें त्रिफला होता है त्रिफला सर्वकल्प या कायकल्प ये क्वात हुबाल करके और उसमें मेद औहर वटी वेट गो या त्रिफला गुगल ये पांच-पांच या दस-दस गोली डाल एक दिन ये वेट गो बसें तो फिर अगले दिन मात्रा बस्ती होती है एर्रिंड के तेल से बड़ी ये रुक्ष होती है ये लेकन गोधन अरक की बसिती है न ये वेट को चाट देती है इसके लिए वाटर थेरा पे मड थेरा पे ग्रीन हाउस सरमोलियम थेरा पे स्टीम बात ये सारे उपाई आपको मैं कई बार बताता हूँ एक चीज को मोटा पा अकेले ये अर्दहलासन पाद वृत्तासन द्विचाकरिकासन ये तो करने ही है इसके साथ जो दूसरी भी उपाई हैं वो भी करो